जनपद में शुक्रवार को 26 केंद्रों पर 37 सत्र में कोविड-19 टीकाकरण हुआ। इसमें 1907 लाभार्थियों को वैक्सीन लगाई गई। आईसीएमआर के जालमा इंस्टीट्यूट में कोवैक्सीन लगाई गई व अन्य केंद्रों पर कोविशील्ड वैक्सीन लगाई गई। चिकित्सकों का कहना है कि दोनों ही वैक्सीन सुरक्षित और कारगर हैं।
मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आर सी पांडे ने बताया कि तीन हजार छह सौ बानवे लोगों के टीका लगाया जाना था। इसमें से 1907 ने टीकाकरण करवाया। किसी भी व्यक्ति को वैक्सीन लगने के बाद कोई गंभीर परेशानी नहीं हुई। कुछ लोगों ने टीका लगने वाले स्थान पर दर्द और सूजन की समस्या बताई। गंभीर परेशानी का कोई मामला सामने नहीं आया। जालमा में 38 लोगों को कोवैक्सीन लगाई गई। वहां भी कोई गंभीर समस्या किसी को नहीं हुई है। सरोजनी नायडू मेडिकल कॉलेज में सबसे ज्यादा चार सत्रों में टीकाकरण किया गया। यहां पर 118 लाभार्थियों ने टीकाकरण कराया। मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर संजय काला ने बताया कि टीकाकरण कार्यक्रम सफल रहा। कॉलेज के मेडिकल स्टाफ, विद्यार्थियों और चिकित्सकों ने टीकाकरण कराया। उन्होंने बताया कि कोरोना के दोनों ही स्वदेशी टीके सुरक्षित और कारगर हैं। उन्होंने कहा कि टीकाकरण के बाद भी हमें कोविड से बचाव जारी रखना होगा। जिला अस्पताल के एसआईसी डॉक्टर एस के वर्मा ने भी अपना टीकाकरण कराया। टीकाकरण कराकर उन्होंने बताया कि टीका पूरी तरह से सुरक्षित है। अस्पताल में 16 जनवरी को भी उनहत्तर स्वास्थ्य कर्मियों का टीकाकरण कराया गया था। उनको भी कोई परेशानी नहीं हुई है और वह सभी फिट हैं और अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। डॉक्टर राकेश त्यागी ने बताया कि मैंने और मेरी पत्नी दोनों ने टीकाकरण कराया है। टीका लगवाने के आधे घंटे तक निगरानी कक्ष में रखा, लेकिन मुझे और मेरी पत्नी को कोई परेशानी नहीं हुई है। टीकाकरण कार्यक्रम के दौरान स्वास्थ्य विभाग की टीम और कर्मचारी तैनात रहे। इस दौरान यूनिसेफ की टीम की ओर से DMC Amritanshu, DMC Madhumita field में ऑब्जर्वेशन और सपोर्ट रहा। बीएमसी सना परवीन ने जिला अस्पताल, बीएमसी शायना परवीन ने एसएन में ऑब्जर्वेशन और वेटिंग रूम में सपोर्ट किया। डब्ल्यूएचओ की ओर राजेंद्र सिंह बरुआ ने ऑब्जर्वेशन और सपोर्ट किया। इस मौके पर सीफार संस्था की ओर से राना बी, जीएनएम नीना उपाध्याय, विजय प्रकाश गुप्ता आदि ने अपनी भूमिका निभाई।